Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको ये दो और तीन नंबर कान्हा जी की पगड़ी बनाना सिखाऊँगी। ये जो मेज़रमेंट है ये दो नंबर कान्हा जी को भी आ जाएगा और तीन नंबर कान्हा जी को भी आ जाएगा। आज की वीडियो में सिर्फ मैंने ये पगड़ी बनानी सिखाई है, क्योंकि इसकी जो पोशाक है उसकी वीडियो मेरे चैनल पर पहले ही अपलोड हो चुकी है। उस पोशाक को मैंने बड़े साइज में बनाया है और देखिए इस वाली पगड़ी की पोशाक कुछ ऐसी है। ये बहुत ही सुंदर पोशाक है फ्रेंड्स, और इस पोशाक को भी मैंने दो और तीन नंबर कान्हा जी के लिए बनाया है। तो एक बार आप ज़रूर इस वाली पोशाक को ट्राई कीजिए, बहुत ही सुंदर पोशाक बनती है और जब आपके कान्हा जी पहनेंगे तो बहुत ही प्यारे लगेंगे। और जो मेरे चैनल पर अपलोड है पोशाक, उसका Mukut भी मैंने बन, बड़े साइज में बनाना सिखाया हुआ है, उसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोड है। और आज मैंने इस छोटी पोशाक का ये वाला Mukut यानी कि पगड़ी अपलोड की है इसकी वीडियो। तो फिर चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। पगड़ी बनाने के लिए पहले हम चेन बनाएंगे। इस तरह से वूल में नोट लगाएंगे और नोट लगाने के बाद यहाँ पर हम चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पर हम ट्वेंटी नाइन चेन बना लेते हैं। ट्वेंटी नाइन चेन बनाकर तीन चेन और बनाएंगे और यहाँ से फोर्थ चेन में जो ट्वेंटी नाइन चेन थी हमारी, यहाँ पर क्रोशिया हुक डालेंगे और ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे। सारी चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाकर हम कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर ये तीस डबल क्रोशिया बन गए। ट्वेंटी नाइन मैंने चेन बनाई थी और तीन चेन एक्स्ट्रा ली थी। तो तीस चेन के ऊपर अब हम देखिए यहाँ से तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेने के बाद टर्न करके पहली चेन स्किप करेंगे और सेकंड चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया। इस रो में भी हर चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो तीस डबल क्रोशिया के ऊपर तीस डबल क्रोशिया बनाकर इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। दो रो बनाकर यहाँ पर मैंने धागे को कट कर दिया, देखिए इस तरह से। और अब हम ये वाली वूल लेंगे और इस वूल को लेकर यहाँ पर हम पहले चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ चेन बनाकर यहाँ से देखिए पहली चेन स्किप करेंगे और दूसरी चेन के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। और इसके बाद दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक ही चेन के अंदर मैंने पाँच बार हाफ़ डबल क्रोशिया बनाया। इसके बाद दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड चेन के अंदर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएँगे और फिर एक चेन बची है, इसमें भी सिंगल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। अब हम इस वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए जो हमने ये हाफ़ डबल क्रोशिया बनाए थे, इनके ऊपर अब हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये पहला हाफ़ डबल क्रोशिया इसके ऊपर इस धागे को हम साथ में लेंगे इस तरह से और इस पहले हाफ़ डबल क्रोशिया के ऊपर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। सेकंड वाला हाफ़ डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर भी दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो। थर्ड वाला हाफ़ डबल क्रोशिया, इसके ऊपर भी दो डबल क्रोशिया। फोर्थ वाले के ऊपर भी दो बार डबल क्रोशिया और फिफ्थ वाले पर भी दो बार डबल क्रोशिया। तो पाँच हमने हाफ़ डबल क्रोशिया बनाए थे, इसके ऊपर हमारे दस डबल क्रोशिया बने हैं। इस तरह से डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब देखिए जो यहाँ पर पहली ये ऊपर चेन है, यहाँ पर हम इसको ऐसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे और एक चेन लेकर यहाँ पर धागे को कट कर देंगे। अब देखिए जहाँ पर हमने धागे को कट किया है, यहाँ से हम दूसरे कलर से वर्क करेंगे। ये मैंने ग्रीन कलर लिया है और ग्रीन कलर में ऐसे नोट लगाएँगे और नोट लगाने के बाद हम देखिए जहाँ से हमने धागा कट किया है, इस पहली चेन के अंदर ऐसे Crochet हुक डालेंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। फिर एक यहाँ पर सॉरी स्लिप स्टिच करेंगे। ये Crochet हुक डालकर यहाँ पर ऐसे हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। फिर एक चेन लेंगे और नेक्स्ट चेन में जाएँगे और ये धागे साथ साथ लेंगे। नेक्स्ट चेन में जाकर फिर यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे। फिर एक चेन लेंगे। एक चेन लेने के बाद नेक्स्ट चेन के अंदर जाएँगे और यहाँ पर भी हम ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। फिर एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट चेन नेक्स्ट चेन में जाएँगे, फिर यहाँ पर ऐसे Crochet हुक डालकर यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे। तो हम यहाँ तक इसको ऐसे ही कर लेते हैं, एक चेन और फिर स्लिप स्टिच, इस तरह से करते हुए वर्क पूरा करते हैं। स्लिप स्टिच करते हुए देखिए हम लास्ट में आ गए। अब यहाँ पर एक चेन लेकर इस धागे को कट कर देंगे और ये धागा हम पीछे की साइड एडजस्ट करेंगे। इसके बाद हम येलो कलर की वूल ले लेते हैं और इसमें ऐसे नोट लगाएँगे और नोट लगाने के बाद देखिए हमारी ये उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। तो यहाँ पर देखिए ये होल है, इस होल के अंदर ऐसे Crochet हुक डालेंगे और यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे। इसके बाद एक, सॉरी, एक, दो, तीन तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद इसी होल के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया। यहाँ पर हमारे चार डबल क्रोशिया बन गए तीन चेन मिलाकर। अब तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेने के बाद इसको ऐसे टर्न करेंगे और पहली चेन स्किप करेंगे और सेकंड चेन के अंदर क्रोशिया हुक डालेंगे इस तरह से और ये दो लूप निकाल लेंगे हम और दो लूप इसी के ऊपर छोड़ देंगे। फिर धागा लेंगे, फिर नेक्स्ट वाली चेन है इसके अंदर क्रोशिया हुक डालकर ऐसे करेंगे और फिर पहले दो लूप निकालेंगे। अब तीन लूप बचे, तीनों को एक साथ निकाल देंगे और एक चेन बनाकर धागे को यहाँ पर कट करेंगे। तो ये दीपक की तरह से बन गया। अब इस धागे को भी पीछे एडजस्ट करेंगे और इसको भी पीछे एडजस्ट करेंगे। अब हम इस pagdi को स्टिच करेंगे। तो देखिए ये लास्ट वाली रो है जहाँ पर ये चेन नज़र आ रही है, ये हमारी सीधी साइड है। तो हम इसको ऐसे कर लेते हैं उल्टी साइड और देखिए इसको यहाँ पर ऐसे करेंगे फोल्ड और फोल्ड करने के बाद इसको यहाँ से ऐसे करेंगे और ऐसे करने के बाद हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए पहले ये वाला पोर्शन स्टिच करते हैं, यहाँ से ऐसे निडल डालेंगे और इसको यहाँ से ऐसे स्टिच करते जाएँगे और ये धागे हम अंदर की साइड कर देते हैं, यहाँ से नीचे निकालेंगे इनको। अब ये जो पोर्शन है पहले हम इसके मिडल में यहाँ पर नीडल डाल लेते हैं और नीडल डालने के बाद यहाँ से इसको पक्का कर लेते हैं। ऐसे पक्का करने के बाद अब हमें पहले एक पोर्शन सिलना है, ये धागा भी नीचे करेंगे और पहले हम एक साइड का पोर्शन सिलेंगे, इधर से ऐसे सिलते हुए जाएँगे इसको। और ये ओपन है जहाँ तक, सिर्फ यहाँ तक हमें इसको सिलना है। ये देखिए यहाँ तक। अब हम यहाँ से निडल वापस ले जाएँगे सेंटर में, जहाँ से हमने शुरू किया था स्टिच करना। देखिए यहाँ से शुरू किया था, यहाँ सेंटर में निडल ले आए। अब जो ये वाला पोर्शन है इधर की साइड का, अब हम इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ से देखिए ऐसे करते हुए जाएँगे और यहाँ पर भी देखिए जितना ये ओपन पोर्शन है इसको हमें सिलना है यहाँ तक।
यहाँ तक हमने इसको सिल लिया तो देखिए इस तरह से ये पगड़ी सिल गई, इस तरह से। अब हम इसके ऊपर ये लगाएँगे इस तरह से दीपक। तो मैं निडल को यहीं से ऐसे ले आऊँगी ऊपर की साइड करते हुए और यहाँ से इस तरह से और इसके बीच में इस तरह से निकालूँगी निडल को और यहाँ से इसको टाँके लगाकर इसको ऐसे स्टिच कर देंगे। बीच बीच में तीन चार टाँके इसके ऊपर हम लगा देते हैं। अब नीचे की साइड निडल ले जाकर हम इसमें नॉट लगाएँगे और धागे को कट कर देंगे। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। तो डेकोरेट करने के लिए देखिए मुझे एक ये सिल्वर स्ट्रिप चाहिए और एक ये वाला कुंदन वाला नग चाहिए और कुछ हाफ कट पर लिए हैं मैंने। तो अब हम इसे डेकोरेट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने डेकोरेट कर लिया और डेकोरेट करने के बाद ये कुछ इस तरह से तैयार हुई है। कितनी प्यारी पगड़ी बनी है। कैसी लगी आपको, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना और बेल आइकन भी प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।